काफी लंबे समय के बाद फिर से एक वीडियो लेकर आप लोगों के लिए उपस्तित हुई हूँ और आज मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ वैल प्रोडुक्स के बारे में वैल प्रोडुक्स में जो हमारा एक खास प्रोडुक्ट आता है वह हमारा वैल नोनी और वैल नोनी किस तरह से हमें वेनिफिट्स देता है हेल्थ के अंदर हमारी बोडी के अंदर इसके बारे में आज आप लोगों से कुछ डिसकसिस करने वाले हैं और मैं आपको बता क्या काम करता है और कैसे काम करता है वेल नोनी को कम प्रूट इस्पेशल नोनी है काफी सारे नोनी मार्केट में प्रचली थे और 2000 से अधिक बर्शों से नोनी का उपयोग हमारी भ्रजन पनाने के साथ हेल्थ को फिट एंड फाइंड अपने के लिए किया जाता है बट जो और नोनी को मुरिंडा सिट्रोफोलिया नाम से भी जाना जाता है हमारी वैल नोनी के अंदर विटामिन और खनीजों के अगर हम बात करें तो पॉटेशियम फास्वरस आईरन काफी सारी सीजी इसके अंदर अवेलेबल हैं और यह किस तरह से आपकी बॉडी में बैनेफिट्स देता है यह आपकी बॉडी में उत्तवों को पुर्ण जिवित करने का काम करता है रोपदी रोदक शम को बनाए रखता है हमारी मोदीकेर वैलनोनी के अंदर कुछ मुख्य गटक पाये जाते हैं उनसे मैं आपको रूबरू करवाती हूं मोदीकेर जो नौनी है वैलनोनी है उसके अंदर प्रोजेरो नाइन, इसकोपोलेटीन, एन्थाक्लोनन, ट्रपिन, अगुलंशिन फाइ दोस्तो हम लोगों को बॉडी में मिलते हैं एक सुसाड़ बीमारियों पर यह प्रोटेक्शन करती है अगर हमारी बॉडी में है तो हमें लेना है और अगर नहीं है तो इस पूर्थी बान और फिट एंड फाइने के लिए हमें इस वैलनोनी को उप्यूब करना चाहिए अगरिक समता है जो हमारी बॉडी को अश्यावियों फाल म सतалась में नहीं कर अफ से की Sikh वेलनोनी हैं उसके अंदर शमता है जो हमारी में बॉडी को आनर्जी देती है अरक रणी में आपको सधी मीर और से किस तरह से काम करती है। लोनी जिसके अंदर नोनी मिलाया हुआ है उसके अंदर इसको घच करते हैं कि किस तरह से य यह देखे दोस्तों अ मौधिके वैलनोनी के अंदर अ CCTV किया तो यह बोडी में 108 के बल्ब कीता रही स्पूर्थी और एनर्जी को बनाये रखती है मौदी केर वैल नोनी लेने से हमारी बोडी में काफी सारी प्राब्लम्स खतम हो जाती है यह मैंने आपको एक प्रैक्टिकली डेमो बताया और मैं आपको बताना चाहती हूं किन-किन प्राब्लम में हमें इसका उप्योग करना चाहिए अगर हमारी बोडी में कुछ प्राब्लम्स हैं तो शुगर ब्लड पेशर थाईराइट मोटापा गठिया जोइंट की प्राबलम सर्वाइकल डैस की प्राबलम डाइजिशेशन की प्राबलम ब्रैड में इंफ्रेक्शन या आपकी पॉडी में किसी तरह के टॉक्सिन से तो उनको रिमोव करने के लिए मौधी केर वैल नोनी का आप उप्योग कर सकते हो मौधी केर वैल नोनी बहुत अच्छा कॉंसेंट्रेट जूस है और जूस का कोई समय नहीं होता है दोस्तों जूस को कभी भी लिया जा सकता है इसलिए हमें फट और फाइन के लिए ऐस जूस को लेना है मैं आपको बताती हूँ जूस की कितनी मात्रा हमें लेनी चाहिए मौधी केर अगर वैल नोनी जूस आप ले रहे हो तो आपको पहले सब्ता के तीन दिन इसे 5-5 ऐम लेना है खाने के आदे घंटे पहले सुबे शाम पांच पांच एमेल अगले तीन दिन 10-10 एमेल लेना है खाने के आदे गिंटे पहले सुबे शाम अगला जो लास्ट और सेवन्त डे है उसमें आपको 15-30 एमेल वेल लोनी जूस लेना है और वही लगातार लेते रहना है अगर आप इस कॉंसर्टेट मुदी केर वेल नोनी जूस को लेते हैं तो आपकी बोडी में जो हमारी बोजन को लेने के बाद जुड़ हामपुल टॉक्सिंस आते हैं उन टॉक्सिंस को रिमूव करने की आपको ताकत देता है और आपकी बोडी में एक अच्छी एनर्जी लेबल को ये मैंजिन करता है रोग पदी रोधक शब्दा को बनाये रखता है जो संक्रमित बीमारियां बार बार आपकी बोडी में आती है उससे आपको लड़ने की ताकत देता है और अभी जो हमारा रैनी सीजन चल रहा है इसमें आप वैल नोनी जूसका बब्रबूर मातरा में करिए क्योंकि इस मौसम में काफी सारी बीमारियां हमारी बोडी में आ सकती है उन बोडी में बीमारियों को आने से ये रोकता है और मौधी केर वैल नोनी के अलावा काफी सारे वेल के प्रोडक्स हम लोगों के पास में हैं आप अगर मौधी केर के वैल नोनी प्रोडक्स के अलावा काफी जो प्रोडक्स हम लोगों के पास में हैं उनकी अगर जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं और आप मुझे कॉल करने के लिए मेरे नमबर नौट कर लीजिए 9269139377 मैं कल्पना जैन मौधी केर प्लेटिनम डाइक्टर आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइप, सस्क्राइब और शेर करना ना भूले थैंक्यू पूर वॉच्चिन